Hrithik Roshan ने हाल ही के अंदर अपनी स्टोरी पोस्ट करते हुए Apple के लेटेस्ट iPad Pro के एडवर्टीजमेंट को क्रिटिसाइज किया है। सिर्फ Hrithik Roshan ने ही नहीं बल्कि बड़े-बड़े एक्टर्स ने किया है। यहाँ पर ह्यू ग्रांट, जस्टिन बैथमैन जैसे कई लोगों ने इंस्टाग्राम कर इस एड को सैड और इग्नोरेंट बताया है। Hrithik Roshan ने एक इंस्टाग्राम पर नोट लिखा। इस नोट के ऊपर उन्होंने लिखते हुए बताया कि how sad and ignorant is the new Apple ad. जी हाँ दोस्तों, न्यू Apple एड के साथ साथ यहाँ पर कई लोगों का ये भी कहना है कि ये the destruction of humanity experience है, ये ह्यूमन एक्सपीरियंस का डिस्ट्रक्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जो Apple की ये नई लेटेस्ट एड जो कि मई सात को टिम कुक जो कि सीईओ हैं Apple के, उन्होंने शेयर की, इसके अंदर हाइड्रोलिक प्रेस से क्रिएटिव चीज़ों को क्रश करते हुए दिखाया गया है। इसमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट और साथ ही साथ कई सारी क्रिएटिव चीज़ों को क्रश करते हुए दिखाया गया और इसके बाद से ही काफ़ी ज़्यादा इस एड को बैकलैश झेलना पड़ रहा है। ऐसा बताया जा रहा है कि क्रश करके वो ये दिखाना चाहते हैं कि एक पतली सी Apple iPad Pro के अंदर ये सारा आइटम आ चुका है, तो इन सब चीज़ों की आपको अब ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये एड सिंबलाइज कर रहा है कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी का खंडन, यानी क्रिएटिविटी को ख़त्म करने की बात। इसी वजह से Hrithik Roshan ने, यानी वॉर के एक्टर ने, इस बात को इंस्टाग्राम पर वो लेकर गए और उसी के साथ उन्होंने ये बात भी बताई कि वो पूरी तरीके से इस एड के खिलाफ हैं और इसे सैड और इग्नोरेंट बताया। इतना ज़्यादा बैकलैश मिलने के बाद Apple ने भी इसके ऊपर सॉरी कहा है सभी लोगों को। उन्होंने कहा कि हमारा गोल सिर्फ और सिर्फ एक्सप्रेस करना था अपने आप के आइडियाज़ को iPad के थ्रू, लेकिन ये कहीं ना कहीं ये वीडियो जो है इस चीज़ को मिस करती है और हम इसके लिए बहुत बहुत जो है क्षमा मांगते हैं, क्षमा प्रार्थी हैं। बहरहाल कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं कि आपका क्या कहना है इस ऐड को लेकर। कमेंट ज़रूर कर दें और भी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर दें चैनल। Dekho Dekho.